हाजी मित्रो, मैंने एक छोटी सी क्लिप डाली थी, मैंने एक लच्छा पराठा बनाया था, तो इतने सारे लच्छे देखे लोग बोली ने कि नूडल के साथ लोग ये नूडल बनाया गया आपने, नहीं मेरे भाई, ये लच्छा पराठा है ये और ये लेयर्स है, कैसे बन इसके बाद इसमें 구Dal डालते हैं अब इसे सारी चीजों को आपको एक साथ मिला लेना है, धिक़ें पानी हुआ्फिस, पानी मद डाली जिएगा अच्छी तरह मसलते हुए, यह जो लच्छो का important है यह आटा गुन्दे में है, तो आपको आटा गुन्दे में थोड़ी सी नजाकत दिखानी पड़ेगी, तो एक soft सा डो तैयार करना है, अच्छी तरह उसको मसलना है, 2-3 मिनट तक ऐसे, देखिए, उठी बांद के और एक soft स 20 मिनट, 20 मिनट कम से कम इसको रेष्ट के लिए ढख के, मतलब हवा नहीं जानी चीए, ऐसे छोड़ दीजेगा, अब इसको निकालना है, इसके उपर आधा चमच ओई डालना है, अब इसको देखिए, मैं कैसे कर रहा हूँ, आप देखते रहे यह देखिए, अच्छी तरह आपको लगभग 3-4 मिनट तक इसको ऐसे स्टेच करना है, फिर एखटा करना है, फिर स्टेच करना है, फिर एखटा करना है, इससे क्या होगा, इसकी जो लचक है, वो कम हो जाएगी, जैसे आप रोटियां अगर इसके मैदे के बेलते हैं, तो बाद में सिकूडने लगती ह तो ऐसा करने के बाद वो सिकूडनेंगी नहीं, जितना आप बेलेंगे उतना ही रहेगा, इसके चार पार्ट मैंने कर लिए है, अब एक मैंने लोई ले लिए है, छोटी सी रोटी के बराबर, और इसको एक गोल साइज कर देना है, आपको ठीक है, अब क्या करना है, सूख पतली होती है, उतना ही बड़ा आपको इसको बेलना है, अब कटर की मैंसे या चाकूब की मैंसे, इसके पतले पतले पीसे कट करने है, मैं आपको अभी दिखाऊँगा कि ये कितने पतले हैं, आपको पीसे कट करने हैं, इसको इसमें थोड़ी से महनत लगेगी, लेकिन यह आपको चारो तरफ आपको अच्छी तरह लगा लेना है हाथों से यह आपके पास ब्रश है तो उसका इस्तमाल कर सकते हैं अब सिंपली इसको ऐसे उठा उठा करना है यू नहीं कि धरके मरोड दिये इसका कान अगदम लाबच उठा कर दिये ऐसा नहीं करना है हलके हाथों से इसको ऐसे लपेट लेना अब फिर आपको इसको स्टैच करना है धीरे धीरे इसको खीचना है थोड़ा सा लंबा कर लेना है इसको ठीक है पहले पेड़े तयार कर लिजेगा फिर पेड़ों को ढखके रखेगा और फिर आपको बेलन का इस्तमाल नहीं करना है हाथों की मदद से जितना ये फैलता है उतना फैला दीजेगा ये थोड़ा सा मोटा ही रखेगा यूनी कि हमने मतलब बेल दिया इसको एकदम रोटी बना ताकि ये अच्छी तरह अंदर से सिके और फ्लेम जो है आपको लो मीडियम रखना है जदा हाई फ्लेम नहीं रखना है क्योंकि ये थोड़ा सा मोटा रहता है तो अंदर तक ये पूरी तरह सिक जाना चाहिए अब इसके लच्छे देख रहे हैं पहले ये खुलने लगे है और हमारा एक पराठा बन के दियार हो चुक है एसे अब बाकी के पराठे प्रिपयर कर सकते हैं और लच्छे आपके सामने है मैंने इसे जो अभी जो चल रहा है सब के घर में अलु मेआ, अलू मटर, अलू मटर, अई उसके सा eher Allah किया है आप किसी भी चीज के सा इंजॉई क आत्यु सोबफ़ बाई कर दो